हाई फ्रेंड्स मैं हूँ हफीज आप देख रहे हो हिंधी टेक्टूट फ्रेंड्स आज कल दीखिए आपको एक न्यूस बहुत सुनाई दे रही है और बहुत सारे व्यूडेस वाइरल हो रहे हैं क्या PUBG को इंडिया में ब्यान कर सकते हैं, इस तरह का एक news viral हो रहा है, और एक news भी है, आलड़ी चाइना में PUBG को ब्यान कर चुके हैं, इस तरह का एक news viral हो रहा है, और एक news भी है, एक 19 येर्स का लड़का उनके parents को PUBG खेलने के लिए मना करने से उन तीनों को मार दाला है, इस त तो चाइना में PUBG को बैन किया गया है, यह रियल है या जूट, तो देखिए, सही में भी PUBG को चाइना में बैन कर दिया गया है, सिर्फ PUBG को ही नहीं, Fortnite और इस तरह के 20 अवर गेम्स को भी चाइना में बैन किया गया है, रीजन क्या है देखिए, उसमें Blade दिखाते हैं, वो Blade और उसमें कुछ वलगारिटली है, इसके खातिर जो कुछ भी PUBG है ना, उसको और Fortnite को बैन किया गया है, और ये बात ही नहीं, देखिए, अगर आप गौर करोगे ना, तो जो कुछ भी PUBG खेलते हैं, जो कोई भी PUBG खेलते हैं, सारा दिन उस पे बिताते रहते हैं, यानि बहुत सा जान दो कर उसके पीछे पढ़ जाते हैं, यानि खाना नहीं खाते हैं, स्कूल को नहीं जाते हैं, एक्जाम्स नहीं दे पाते हैं, और हस्बेंड उसके वाइप से बात नहीं करता है, इसके खातिर बहुत सारे डाइवर्ज भी हो रहे हैं यूजस में, तो इस तरह के उस पे आमको mobile पर चलता है तो उसको ban नहीं किया गया है उस article में इस तरह दिख रहा है और Chinese government बहुत सोचती है बहुत alert रहती है उन लोगों को पता चल गया है उन लोगों के जो कुछ भी youth है वो misguide हो रहे है यानि बहुत सारा time pubg पर विताने से क्या होता है देखिए automatic देश की तरक्की है और उग जाती है क्योंकि सारा time waste हो रहा है pubg पर ठीक है तो वो लोग अच्छा सोच कर क्या कर रहे है pubg को ban कर रहे है इसी तरह देखिए हमारे इंडिया में भी तमिल लाड़ में VAT इंस्टूट है वहाँ पर भी pubg को ban किया गया है क्योंकि देखिए वह लोग कुछ भी करना है करी है पर जममें खेल सकते हो इस तरह बैं लागा अगया और अगर आभा पार जाते हो तो तो वह क्य 1946 चाहते हो ठीक है तो इसलिए वो लोग इस तरह का एक step लिए है तो फ्रेंट देखिए आपको एक doubt आता होगा मैं इतना सारा बोल रहा हूँ ना मैं खुद PUBG खेलता हूँ या नहीं तो देखिए मैं भी PUBG खेलता हूँ पर उसको अडिक नहीं हुआ हूँ मैं मैं उसको time देता हूँ यान कादा घंटा शाम में कादा घंटा कभी कबार खेल लेता हूँ फ्रेंट्स के साथ मैं भी enjoy करता हूँ पर उसको मैं अडिक नहीं हो चुका हूँ कब चाहे चब मैं उसको रोक सकता हूँ मुझको आगर एक महने के लिए या एक साल के लिए जिंदेगी भर PUBG मेरे पास नहीं और सब्जेक्ट एक्जाम तक इसने नहीं जा रहे है पबजी के खेलने चकर में ठीके तो फ्रेंट्स आप इस तरह मत करिए आपको देखे आउरेक एक इंस्देट बताता हूँ पर देखे इस इंस्देट के बारे में कुछ अलग बताये जा रहा है मैं इंटरनेट पर दो पूलिस वाले ये बताते हैं कि वो लड़का है वो लड़के के बारे में आसपास लोग जो कुछ भी होते है वो बहुत अच्छा है बहुत इन्योंसेट है इस तरह बता रहे है पर देखे एक्चुलि क्या है वो लोग के घर में कबसे की लड़ाई हो रही है किस बारे में देखे बच्चा बहुत सारे सब्जेक्स फेल हो चुका है इसलिए उसके पापा और मामी और दीवी डाट रहे है और ये लड़का भी वही एरिया में यानि वही डेली में किसी और प्लेस पर जाकर एक रूम रेंट लेकर वहाँ एक टीवी अरेंज करकर सुबह शेव साथ बंक करने की बात हो या जो कुछ भी हो वहाँ से बंक कर देते हैं बंक करके और उसमें कोई तोड़े गल्स भी है ठीक है इस तरह वह सब मिलके वहाँ इंजाइ करते हैं इस तरह पोलिस वाले बता रहे है और उस रूम में टीवी भी है बता रहे है तो और वहाँ पर ही ये बहुस सारे वीडियो और आर्टिकल दिखाई जा रहे हैं पर देखिए वो लड़का फैले से ही पड़ाई सीधा नहीं करता था और सब्जेक्ट फेल हो चुका था और उसके साथ साथ पबजी भी खेल रहा था ठीक है यानि पबजी खेल कर ही उन लोगों को नहीं मारा यानि दिवर्स हो रहे हैं ठीक है इस तरह के बहुत सारे इंसेट आ रहे हैं या जो कुछ भी है वो सही है पबजी गेम ऐसा ही है यानि इसमें अगर आप खेलने लगते हो ना तो आटोमेटिक आपको अडिक्शन लग जाता है तो अगर आप मेरे सब्सक्रेबर हो यानि मेरे वी इंटेन्मेंट के लिए ही ये बनाया गया है उसको एंजाइ करिए पर अडिक्शन मत दाईए इससे आपका सहत मत खरब करिए रात के ग्यारा बजे बारा बजे एक बजे तक आपकी नींद गुमा कर खाना नहीं खा कर जो कुछ भी पेरेंट्स बोलते है ना उस बात को मत नहीं सुनते हुए कुछ भी पढ़ाई नहीं करते हुए एक्जाम को नहीं जाते हुए इससब करोगे ना तो आपकी लाइफ ही बरबाद हो जाएगे आपको आप तिलहाल तो एंजाइमेंट दिखेगा पर बाद में आपको बहुत अफ्सोस होगा आपको ये जो कुछ भी टाइम पड़ा हुआ है इस तरह का टाइम हो तो अब जरूर पपजी खेले ठीके तो फ्रेंज आगर आपको एग वीडियो पसंद आता हुए तो लाइक करें शेर करें इस तरह के इंट्रेस्टिंग अपडेट्स के लिए देखते रहें हिंधी टेक्ट्यूट्स